ओम नमः शिवाय, जय माता की। जब जोड़े में चलती है ये दो शक्ति साथ तो आपके घर में ये होने लगता है जो मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। यदि आप सभी के घर में ऐसा होता है तो समझ लो कि आपके घर में ये दो शक्ति दो जोड़े में किसी ने चला रखी है, तभी आपके साथ ऐसा गलत गलत होता है। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो आप सामने क्या देख रहे हो दोस्तों? माता काली को देख रहे हो और सामने कौन है? पहचान लो ज़रा उनको थोड़ी देर, पहचानो पहचानो कौन है, पहचानो। जिनको पहचान होगी वो ज़रूर कमेंट में बता देंगे मुझे अभी इसी वक्त। देखो सामने आपको जो दिख रही है वो है माता काली, और जो उनके बगल में दिख रहे हैं वो है बाबा बीर बुलाकी, जो कि आगरे खेड़े की सच्ची सरकार है। ये देवता है, ठीक है। ये देवता हर किसी के घर में नहीं पूजते, सिर्फ उनके घर में पूजते हैं जो दे इस इन देवता को पूजता है। और इन देवता की भेंट क्या होती है? सुअर होता है, बच्चा होता है, सुअर का बच्चा या फिर सुअर, दो भेंट इनकी लगती है। अब माता काली की लगती है बकरे की भेंट, ठीक है। तो अब जो जोड़े में कोई भगत, कोई तांत्रिक, कोई भी बंदा जोड़े में इन दो शक्तियों को, काली माता को और बाबा बीर बुलाकी को, आपके घर में कभी कोई चला देता है तो समझ लेना दोस्तों आपके घर का तहस नहस हो जाता है। ये दोनों ऐसी शक्ति है, जब जोड़े में चल देती है साथ तो आपके घर में कोई भी नहीं बसता खास। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया ना, अब बाबा बीर बुलाकी के बारे में कुछ लोगों को पता होगा, ज़रूर पता होगा, जो मेरे सब्सक्राइबर है सबको पता है, और कुछ लोगों को नहीं पता तो वो आज सुन रहे हैं, आज समझ रहे हैं, आज उनको पता चलेगा क्या है सच्चाई। अगर जोड़े में आपके घर में ये होते हैं तो आपके घर में क्या होता है? लड़ाई झगड़े सबसे ज़्यादा होते हैं, ठीक है। दिन पे दिन एक एक बंदा आपके घर में मरता रहता है। जैसे मान लो एक साल बाद कोई मर गया, छः महीने बाद कोई मर गया, फिर एक साल बाद कोई मर गया, आपके घर में से ये होता रहता है आप लोगों के साथ। जब जोड़े में चलती हैं ये शक्तियाँ तो आपके घर हो जाता है पूरा बर्बाद। अब आप लोगों को क्या करना है? लड़ाई झगड़े तो आपके होंगे, एक्सीडेंट भी होंगे आपके, बहुत बुरा हो जाता है जब जोड़े में कोई भगत इन दो शक्तियों को चला देता है आपके घर में। लड़ाई झगड़े तो पूछो ही मत, लड़ाई झगड़े इतने होते हैं कि एक दूसरे को आपस में बहन भाई चाहे कोई भी हो मारने को चढ़ जाते हैं और हत्या हो भी जाती है किसी के एक आधे के हाथ से। कहीं से पैसा मांगेंगे बिल्कुल पैसा नहीं मिलने वाला, कर्जा इतना चढ़ जाएगा कि आप सोचोगे कि हम दे कहाँ से कर्जा।
किसी काम के लिए किसी से पैसा मांगोगे, वो आपका काम नहीं होने वाला, वो पैसा आपका किसी और चीज़ में लग जाएगा। तो जब जोड़े में चलती है ये दो शक्ति तो आप लोगों का घर हो जाता है बर्बाद। अब आप लोगों को क्या करना चाहिए इनसे बचने के लिए? अगर आपके साथ ऐसा होता है तो अब आपको इनसे बचने के लिए क्या करना है, ये मैं आपको बता देती हूँ। इन दो शक्तियों से बचने के लिए देखो, इन दो शक्तियों को तो लोग बाग गलत में यूज़ करते हैं, जो कि उन्हें नहीं करना चाहिए। सबको यहीं भुगतना है, इसी धरती पर भुगत कर जाएंगे अगर गलत करेंगे तो। भगवान तो भगवान देता है सज़ा, ये खुद ही उस व्यक्ति को सज़ा देते हैं जो इनको गलत पे चला देता है। उस टाइम तो ये चल देते हैं क्योंकि इनकी भेंट पूजा की वजह के कारण ये चल देते हैं, क्योंकि इनको भेंट मिलती है तो इस वजह से वो चल देते हैं। और फिर बाद में ये उसी को दंड बहुत बुरा देते हैं, तड़पा तड़पा के उसी को मारते हैं। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है जो मैंने आपको कंटिन्यू बताया है, तो समझ लो कि आपके घर में दो जोड़े में ये शक्ति है। और मैं आपको बताऊं दोस्तों, सौ परसेंट लोगों में से नब्बे परसेंट लोगों में, नब्बे परसेंट लोगों के घर में ये दो जोड़े में शक्ति मिलेगी ही मिलेगी। दो शक्ति और है जो मैं आपको कभी बताऊंगी वीडियो में, वो शक्ति भी इन्हीं के साथ चलती है। अब आपको इनसे बचने के लिए क्या करना चाहिए, आपको बाबा बीर बुलाकी के भगत से मिलकर इनकी और इनके बारे में पूछना चाहिए, यानी कि इन अपने किसी भी अच्छे भगत से बुलाकी बाबा के मिल के उसको बतानी चाहिए अपनी प्रॉब्लम, फिर वो आपको देखकर बताएगा, आपको घर, आपके घर को ठीक करेगा, जो भी आपकी दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, सारी जड़ से ख़त्म करवा देगा, तभी आप लोग ठीक हो पाओगे, आपका घर ठीक हो पाएगा। और ये जो जोड़े में चलेंगे तो इनका जोड़े में ही फिर उतारा करा जाता है। उतारा कैसे होता है, वो आपका जिस भगत से आप मिलोगे वो भगत ही खुद उसका उतारा करता है, तब जाकर ये आपके घर को छोड़ते हैं। और उतारे के बाद भेंट दी जाती है, जैसे माता काली का बकरा और बाबा बीर बुलाकी का सुअर, ये भेंट आपको उस भगत को देनी होती है, तब जाकर ये हटते हैं जड़ से। आप किसी ऐसी लल्लू पल्लू गंजो भगत से तो मिल मत लेना जो कि आपको सोचे कि आपसे भेंट ना ले और आपसे ऐसे ही आपकी बोले कि ऐसे ही काम हो जाएगा। ऐसे बंदों से मत मिलना, आपका काम नहीं होएगा। भेंट देकर ही हटते हैं, बिना भेंट के नहीं हटते हैं ये लोग। तो ये जो आगरा की सच्ची सरकार है बाबा बीर बुलाकी, ये माता काली के बेटे ही हैं, ठीक है। पांच वीर माता काली ने अपने खप्पर में से निकाले थे, जिनमें कि ये एक वीर ऐसे हैं बाबा बीर बुलाकी, ये ऐसा काम करते हैं दोस्तों कि जैसे मान लो मैं आपको क्या बताऊँ, जैसे आपने अभी बैठ के सच्चे मन से इनसे हाथ जोड़ के बोल दिया ना, बाबा मेरा ये काम करा दो, बस बहुत ज़रूरी है, और बाबा मेरा काम हो जाएगा तो मैं एक पौवा और आपको लड्डू चढ़ा दूँगा, ठीक है। ऐसे बोल दोगे ना सच्चे मन से हाथ जोड़ के, चुटकियों में काम करते हैं ये ऐसे देवता हैं। चुटकियों में क्या, इधर एक हाथ से काम करेंगे आपका, एक हाथ से लेंगे, ऐसा काम है इनका दोस्तों। तो सच्चे मन से जो इनको पूजता है वो ही अपने जीवन से पार हो जाता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब दो शक्ति साथ में जोड़े में चलती है तो आप लोगों के साथ ऐसा ही होता है, आपके घर में भी ऐसा ही होता है। तो कभी भी जीवन में आप लोगों को एक अच्छे भगत से मिलकर ही इसकी सलाह लेनी चाहिए, इसके बारे में पता लगाना चाहिए कि भाई ऐसे ऐसे बात है, अपनी प्रॉब्लम बताओ पहले उसे, फिर उसके बाद वो आपको उसका सल्यूशन बताएगा। जो भी आपके घर में खोड़ होएगी या फिर आपके खुद के घर के देवी देवता भी बिगड़ जाते हैं, जब मान लो आप लोगों के घर के जिनका आप पूजन नहीं करते, पितरों का पूजन नहीं करते, तो खुद के घर के देवी देवता भी जब बिगड़ जाते हैं तो ऐसा आप लोगों के साथ खुद भी होने लगता है, यानी कि आपके जो घर के देवी देवता बिगड़े हुए हैं उन्हें संभालना पड़ता है। तो भाई मैं यही कहूँगी आप लोगों को कि जब आपके घर के देवी देवता बिगड़े हुए हों तो उन्हें संभाल लो, तो आपका उद्धार ही उद्धार है। अगर आप संभालोगे नहीं तो आपका फिर कुछ भी उद्धार नहीं होने वाला, और बल्कि आपके घर में हर दिन एक एक मौत होती रहेगी। तो किसी ऐसे भगत से मिलो जो कि अच्छा काम करता हो, जिसका आपको लगे कि हाँ भाई ये सही करता है, उसी भगत से मिलकर अपनी सारे प्रॉब्लम बताओ, वो आपको सल्यूशन ज़रूर देगा। ये दो शक्ति जब जोड़े में चलती है तो पूरे घर का तेस नहस हो जाता है। मैं आपको बता दूँ, लोग वाग इनको ज़्यादातर बुरे काम में ही चला रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया, सौ में से नब्बे परसेंट लोग इन्हें बुरे में चलाते हैं और दस परसेंट जो लोग हैं वो अच्छे काम में चलाते हैं। तो धर्म पे चलाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव।